हलो नमस्कार दोस्तों देखिए हम सभी आपके लिए लेकर के आगए दोस्तों एक नया असाइमेंट एप पॉलिटिकल साइंस का असाइमेंट है निव असाइमेंट है इसी सेशन के लिए हम असाइमेंट लेकर के आगए हैं इस असाइमेंट को आप जुलाई में अगर आपन तो आप मैं जून तक जम्हा कर सकते हैं इंडेट एक्स्टेंड होगी तो अगर आपने जनुरी 2022 में रिरेजिस्टिशन के लिए तो आप इस असाइमेंट को कब तक जम्हा कर सकते हैं पता है दूस्तों आप इसे नौबर दिसंबर के महीने तक भी आप इसे जम्हा कर पाएं देखिये उस में इसे में जितने भी बी कोस होगा है हम सभी को लेकर की आगए दोस्तों लेकिना पूरा का पूरा अबका सुव आसाइमेंस के लोटव मुद्व में उनके लिए मिन आपको नाप इसे लिए। लिक्षा लेगा जतना है वन साइड मीनिम Blo室 लिखना गजिया 10 नंजर के लिए मिनिमम चार पीज लिकना कितने चार पैज चार फैज लिकना ठीक है दोस्तों और जो भूम जो पांछ नंबर की कोस्टन हैं जा छह नंबर के जो कोस्त थे नंबर वाले के लिए आप दो पेज लिखेंगे ठीक है दोस्तों दो पेज मिनिमम लिखना तब जा करके आपको अच्छे से मार्क्स मिलेंगे ठीक है तो आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स मिलेगा देखा इस assignment को आप helping के तौर पर जरूर यूज कीजिएगा इस assignment के help जरूर लेगा assignment को लिखने में और अपने assignment को लिखने में आप अपनी books जो आती ही गनू की उनका जरूर यूज कीजिए उनका भी जब आप add करके assignment को लिखोगे तो आपका assignment बहुत अच्छा assignment आएगा आपको assignment में अच्छे marks मिल सकते हैं आपको assignment में अच्छे number मिल सकते हैं लेकिन आपको assignment बनाना कैसे है यह भी आना चाहिए आप solve assignment को लेजिए और इसमें जो आपकी books हैं उनके भी solve assignment की पांच ही जो लाइने रहते हैं उससे आगे की book उसकी दो चाल लाइने उसमें और भी शुरू में add कर दिया करो books की लाइनों को अगर आप add कर दोगे तो क्या होगा आपका assignment बहुत अच्छा बन जागा मिनिमम जो मैंने page बोले हैं 20 नंबर के लिए आपको कितना लिखना है दोस्तों 6 पेज लिखना मिनिमम 6 से कम नहीं होना चाहिए 20 नंबर के लिए और जो आपका 10 नंबर का है 4 पेज ल ला देता हूँ वन साइडेट पी जो चीजिए प्रैक्टिकल जो सीट्स आती है आप सोब पर जाएंगे तो आप पर आपको प्रैक्टिकल सीट मिल जाएंगी देखिए एक बात और भी आती है कि कोस्टन पेपर आपको assignment में कोस्टन पेपर भी add करना होता है ठीक है आपको तो जो मैं बाते बता रहूँ अगर आप इनको include करके assignment बना होगा तो आपको मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप आराम से अच्छे से assignment बना करके आप 90 नंबर गिहन कर सकते हो अच्छे से अच्छे आप number ले सकते हो मार्क से ले सकते हो आपको BPSC मैं political science जैसे subject हो मैं 90% number की बात करता हूँ इसमें आराम से अगर 90 नंबर आप आराम से ले सकते हो कोई बहुत जादू हो नहीं है कि कोई बहुत अच्छा assignment कैसे लिखा जाता दूसरा आप इन assignment में आप images का भी यूज कर सकते हो बीच बीच में आप images photo का भी यूज कीजिए ताकि आपका जो assignment थोड दिखा देता हूँ कैसे रहगा देख इसमें लिख भी रखा जुलाई session के जो हमारे चात्र है जुलाई दोजार इकीस में जिन्होंने सेकंडेर के लिए बीचलर उपार्ट बे जिनका है इगनु में जिन्होंने जुलाई दोजार इकीस के लिए रेरेजिस्टेंट करवा था अपरेल तक अपरेल 2022 तक सम्मिट कर सकते हैं या अपरेल 2022 तक एक नॉर्मल डेट रहती है ठीक तीस अपरेल तक उसके बाद इन डेटों को एक्स्टेंड करेगा तब आप असाइमेंट इसे अपरेल के बाद मई जून में जमा कर पाएंगे उसके बाद जैसे जन्वरी से से सन में कराया है आपने सेकंड डियर के लिए इगनों में तो आपको क्या रहेगी आपकी जो डेट रहेगी 31 सक्टूबर 31 सक्टूबर से आप नॉंबर और दिसंबर के महिने भी अपने साइमेंट को आप जमा कर पाएंगे 2022 में ठीक दोस्तों और आपका एक्जाम क्या हो जो होगा वह दिसंबर जन्वरी के महिने में लिया जाएगा 2022 में ठीक है दोस्तों तो पहला जो इसमें कोस्टन आए तुलनात्मक राजनीती को परिभासित कीजिए तुलनात्मक राजनीती के अध्यन के विभिन उपाग्रमों को लिखे तो सबसे पहले क्या करेंगी आप सारे कोस्टन को उतार लीजे फिर आप क्या लिखो उपर लिखो बीपी एसी 133 तुलनात्मक सरकारियों मुराजनीती फिर नीचे एक लाइन में लिखो जुलाई दोहजारी की संट जनुरी 2022 के छात्रों के लिए इन सारी बातों को पूरा चीजों को लिखो फिर उसके भाग एक यूनिट या सक्षन एक का आप उसी प्रकार लिख देना सत्रे कार भाग एक तो उसमें फिर कोस्टन लिखेंगे इन कोस्टनों को लिखें और आप यहां से अंसर लिखना स्टार्ट कर सकते हैं और अंसर में आप सुरू में भूमी का लास्ट में आप निसकर से लिखने का प्रयाज कुछिए इससे आपको उर भी ज़्यादा मार्स मिलने की कहीं के संभावनांएं बनेगी आपको पहले कोश्टन आपने लिखना है तो पहले कोश्टन के यहां पर आंसर दे रखा है आप अंसर को देख रहे हों दोस्तों तो आपको इसी परकार से सारी च सब्सक्राइeton को देख लिए नेकर के आगे हैं तो इसस साइमेंट को दिख ले हैं आपको यद्ग अच्छे7aben के बनाना है ऐसी सबीन निरने का प्रयास किवेड़ें हम की या साहिने ऊपने आप मैसेज की यdd यह Ten आप मैं आपको क्वेज़ के दुगाए पैसे नहें लेता हूं देखिए दोस्तों मैं पढ़ाता भी हूं आपको पता भी हुआ दोस्तों काफी दिन से हमारे चैनल को देख रहे हैं हमारे चैनल पर इसमें कई सारे जो question के answer होंगे वह आपको मिल भी जाएंगे बहुत सारी classes हम आपके लिए करवा भी रहे हैं तो कहिनके इसमें बहुत सारी question के answer दीरे-दीरे हम सभी question के answer कहिनके आपको देने का प्रियास करेंगे और कहिनके आपको बताने का भी हमारी तरफ से जरूर प्रयास रहेगा कि मैं आपको जादा चीजे में आपको बता सको बहतर बहतर चीजे में आपको बता इस पूरे कोशन को लिखने का प्रयास कीज़ेगा भगी ताकि आपको एक्जाम में ज्यादा से ज्यादा माक्स मिल सकें ठीक है दोस्तों तो आप इस आसाइमेंट को आराम से देखते रहिएगा आसाइमेंट ऐसा ही देखते रहिए ठीक है तो जैसे मैं नहीं बोला वैसे आसाइमेंट को आपको लिखना है वैसे आपको आसाइमेंट बनाना है ताकि आपको ग्याम में अच्छे से अच्छे माक्स मिल सकें तो फूरे आसाइमे इसका प्रेडियाप फ्रीमें देंगे पश्य की जरूरत नहीं आप हमारी वीडियो को अगर आप देखने आए वाइए पूरी कर लिए पहले वीडियो को पूरी वाच कर लीजिए ठीक है आप इसे अपने फ्रेंड के स्टास्ट भी कर सकते हैं वह लोगों से भी वाच करवा आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर अरजित कीजिए ताकि आपको बहुत ज़्यादा फायदा हो दोस्तों तो ज़्यादा से ज़्यादा माक्स अरजित कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको नंबर लेकर आने हैं एक्साम परिक्षाओं में लेकर कहने हैं ताकि आप को बहुत जादा marks मिले दोस्तों जादा से जादा मास ले करके आईये और जादा से जादा आप अंके लेकर करके आईये उसे प्रिकार से कहिं कि इस assignment को आप पुरा दीक रहे हैं दोस्तों मैं हर assignment लेकर क्या होगा अगर आपको कोई assignment भी चाहिए तो हम ही ओ बताइए हम उसको भी assignment आपके लिए लेकर रहे हैं देखे दोस्तों मैं सभी assignment लाने के लिए आपके लिए तयार हूँ जितने भी assignment होते हैं वो मैं सभी assignment को आपके लिए लाने के लिए तयार हूँ आप comment box में बताईए कि आपको कौन सा assignment चाहिए जब तक आप बताओ कि नहीं दूसरा दोस्तो एक हमारी channel को भी subscribe कर लीजिएगा subscribe कर लीजिएगा इस channel पर classes आते ही रहती है हमारे channel पर क्या दोस्तो classes आते ही रहती है तो कहें कि इस channel पर हमेशा जैसे जो भी जो assignment करें उनकी subject को में पढ़ाता भी हूँ PPSC 133 को मैं सोयम पढ़ाता हूँ ठीक है मेरा काम ही है पढ़ाना यह तो मैं आपको helping के लिए assignment assignment में help करता रहता हूँ बच्चों को ताकि बच्चों के 90 प्लस number मुझे 90 से नीचे नमबर नहीं चीए इस assignment को अच्छे से लिखो 90 नमबर आ जाएगा इधर उदर किसी से बहुत ज़्यादा किसी से पूचने की जुरूत नहीं है मैं आपको experience के तोर पर बता सकता हूँ आपको अच्छे से अच्छे marks मिल सकता assignment में अच्छे से अच्छे assignment बनाओ कोई tension मतलो अच्छे से अच्छे assignment बनाएगा आपको assignment में बहुत अच्छे marks मिलेगा दोस्तो बहुत अच्छे बहुत ब्रिलियंट marks मिलेगा दोस्तो आप assignment को अच्छे से बनाएगा ताकि आपको assignment में जदर से जदर marks मिल सके ठीक है, दूस्तों तो मैं我 assignment आ पूरा click करके देता हूं तो इस assignment को आपको देखते रहेगा ठीक है तो वीडियो को पूरा देखेगा वीडियो को क्या करना है आपको पूरा देखना है ताकि आपको सारे questions मिल जाए ठीक है वीडियो को बीच में स्किप मत करिएगा ठीक है इसकिप कर दो कि तो कोसिन छूट चाहेंगे तो इस पूरी वीडियो को देखिएगा ठीक है दोस्तों तो वीडियो को देखते रही है अब कर दो झाल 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 झाल